हेलो एवरीवन, मैं नमित कुमारी आप सबका welcome करती हूँ आपके अपने चैनल commerce Hurricanes पर। जैसा कि आपको पता ही है, हमने professional ethics and global citizenship का यूनिट स्टार्ट किया था, जिसमें हमने प्रोफेशनल एथिक्स के बारे में सब टॉपिक्स कवर किए थे। मेरी प्रीवियस वीडियोस में वो टॉपिक्स कवर हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने वो वीडियोस ज़रूर देखी होंगी। इन केस नहीं देखी हैं तो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं हम global Citizenship की, जो हमारा आज का टॉपिक है। एक ही वीडियो में हम सारा टॉपिक कवर कर लेंगे और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल के साथ आपको मैं समझाने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। साथ ही साथ अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, देर किस बात की है। ये बिल्कुल फ्री है, कोई कॉस्ट आपसे नहीं ली जाएगी। Now we are talking about global citizenship. ये दो वर्ड्स को मिलाकर बना है ग्लोबल एंड Citizenship. ग्लोबल का मतलब होता है संसार, विश्व, ठीक है। एंड जो हमारा Citizenship है उसका मतलब होता है नागरिक, जहाँ के हम रहने वाले हैं। जैसे कि मैं इंडिया में रह रही हूँ तो मैं इंडियन सिटीज़न हूँ, अगर कोई अमेरिका में रह रहा है वो अमेरिकन सिटीज़न है, रशियन सिटीज़न है, इस तरीके से। अब global Citizenship का मतलब क्या बना? एक ऐसा इंसान जो ग्लोबली रह रहा है, मतलब पूरे विश्व में उसकी एग्जिस्टेंस है। आपकी मेरी, सॉरी, आपकी मेरी, हम सभी की पूरे ग्लोबल में हमारी एक अपनी पहचान है, हमारी एक एग्जिस्टेंस है। और हमारा किया हुआ कोई भी काम या कही हुई बात अगर ग्लोबली अफेक्ट करे तो वो global Citizenship के अंडर आता है। जैसे कि सपोज़ मैंने कोई ऐसी बात बोल दी जो किसी एक रिलीजन के लिए या किसी एक कंट्री के लिए बहुत अच्छी है, ठीक है, या कोई ऐसा ट्वीट कर दिया या सोशल मीडिया पे कोई ऐसा पोस्ट कर दिया जो सबके लिए, उनके लिए बहुत अच्छा है, तो ग्लोबल लेवल पर मेरी तारीफ़ होगी। अगर कोई गलत काम कर दूं तो ग्लोबल लेवल पर मेरी एक मैं गलत एग्जाम्पल सेट कर दूंगी, है ना, और फिर लोग अगर उस चीज़ को दोहराएंगे तो यानी कि सोसाइटी में गलत चीज़ को बढ़ावा मिलेगा। तो global Citizenship का मतलब क्या हुआ कि जब आप ग्लोबली रह रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपको कैसे बिहेव करना है, क्या कहना है, सोशल मीडिया पे क्या पोस्ट करना है, क्योंकि आपका जो भी काम है वो पूरी दुनिया देख रही है, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं बाबा रामदेव का। बाबा रामदेव इंडिया में हैं, योगा इंडिया में करा रहे हैं, मगर उनका ये काम इतना अच्छा है, लोग इससे इतने प्रभावित हैं कि all over the world yoga का नाम हो गया, बाबा रामदेव का नाम हो गया। उन्होंने, उनके एक्ट ने ग्लोबली लेवल पर उनको भी फेमस किया, इंडिया को भी फेमस किया और योगा को भी फेमस कर दिया, ठीक है। तो ग्लोबली रहने के नाते हम जब नागरिक हैं, हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने एक्शंस को ध्यान में रखें, किसी से, हमारे एक्शन से किसी का नुकसान ना हो।
तो यही डेफिनेशन कह रही है। It involves recognising our interconnectedness with the world, मतलब आप ये देखो कि आप वर्ल्ड के साथ कैसे कनेक्टेड हो, and taking responsibility for creating positive change, और आपको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है कि मैं जो भी करूँगा उससे सोसाइटी में ग्लोबल लेवल पर पॉजिटिव बदलाव आए। ठीक है, it refers to the concept of individual having a sense of belongingness and responsibility toward the world as a whole. यानी यहाँ पर आपको ये पता है कि आप रिस्पॉन्सिबल हैं एक एग्जाम्पल सेट करने के लिए, फिर वो एग्जाम्पल अच्छा भी हो सकता है, वो बुरा भी हो सकता है। ठीक है, अब जैसे अगर कोई क्रिकेटर है, क्रिकेटर ने क्रिकेट में सपोज मैच फिक्सिंग कर दी, तो उसके इस एक्ट से सिर्फ उसी का नाम खराब नहीं हो रहा या उसकी टीम का नाम खराब नहीं हो रहा, उसकी कंट्री का भी नाम खराब हो रहा है, और साथ ही साथ वो एक ग्लोबल लेवल पर एक गलत मैसेज और गलत एग्जाम्पल सेट कर रहा है, जिससे कि ग्लोबली वो चीज़ अफेक्ट हो रही है। ठीक है, बात क्लियर हुई? तो हमें एक नागरिक होने के नाते ग्लोबल की तरफ ध्यान देना है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझनी है। ठीक है जी, अब बात करते हैं इसके features की। तो फर्स्ट है अवेयरनेस, मतलब ग्लोबल सिटीजन होने का क्या खासियत होती है कि हमें अवेयरनेस होती है about the current topics of country, of world, कि वर्ल्ड में क्या चीज़ें चल रही हैं, कौन-कौन से इश्यूज़ हैं, क्या अच्छा हो रहा है, क्या बुरा हो रहा है, आपको ये सारी चीज़ें पता चलती हैं। जैसे कि, अ, जब सपोज करते हैं किसी एक कंट्री में अर्थक्वेक आया तो पूरे वर्ल्ड को इसके बारे में पता लगता है। हमें क्या ज़रूरत पड़ी है कि हम दूसरे की कंट्री के अर्थक्वेक के बारे में जानें? वो इसलिए क्योंकि हम सिटीज़न हैं ग्लोबल लेवल पर, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम उनको हेल्प करें। ठीक है, इसी वजह से इंडिया जब है तो वो फाइनेंशियली या फूड आइटम्स भेजकर या मेडिसिन भेजकर मदद करता है। ऐसे और भी कंट्रीज़ हैं जो डिज़ास्टर के टाइम दूसरों की मदद करते हैं, क्योंकि हम अपनी जिम्मेदारी समझते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है एम्पैथी, यानी कि दूसरे के प्रति सहानुभूति होना। अब अगर ग्लोबल लेवल पर कुछ गलत हो रहा है, किसी के साथ गलत हो रहा है, तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उसके खिलाफ आवाज़ उठाएँ। अब जैसे कि सपोज करते हैं, अ, किसी कंट्री के प्रेसिडेंट ने कुछ ऐसा बोला जो किसी और के लिए सही नहीं है, ठीक है, आपने ये चीज़ देखी, आपको न्यूज़ में पता चला, आप अपने व्यूज़ देना चाहते हो तो आप ट्वीट कर सकते हो, उस चीज़ को क्रिटिसाइज़ कर सकते हो कि ये सही नहीं बोला गया। ठीक है, ये किसी एक कास्ट को, कल्चर को या नेशनैलिटी को अफेक्ट कर रहा है या किसी पर्सन को अफेक्ट कर रहा है, इस तरीके से आप अपने व्यूज़ दे सकते हो। तो एम्पैथी यानी सहानुभूति दिखा सकते हो। इसी तरह जैसे, अ, रोनाल्डो है, मुझे बहुत अच्छा एग्जाम्पल याद है कि उनके बारे में एम्पैथी, मतलब कि जब वो मैच हार गए थे तो पुर्तगाल के खिलाफ, तो सबने उनको एम्पैथी शो की थी, मतलब उसकी टीम के लिए एम्पैथी शो की थी। ठीक है, नेक्स्ट आता है रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि हमें रिस्पॉन्सिबल रहना है अपने एक्ट के लिए, हमने जो भी काम किया है।
नेक्स्ट आता है रिस्पॉन्सिबिलिटी। रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब कि जो भी काम आप कर रहे हो, जो कुछ भी आप कह रहे हो, आप उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो। ऐसा ना हो कि फ्लो में आके आप कुछ भी उल्टा फुल्टा बोल जाओ और बाद में आपको अपने एक्ट पर या अपने बोली हुई बात पर पछतावा हो, क्योंकि आप जो बोल रहे हैं वो सिर्फ आपको ही अफेक्ट नहीं कर रहा, वो ग्लोबल लेवल पर सभी को अफेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो जिम्मेदारी के साथ आपको काम करना है। जैसे कि अभी, अ, कोरोना जब आया था, एक कंट्री में हुआ, धीरे-धीरे और कंट्रीज़ में भी फैला। जब तक वो इंडिया में नहीं आया था हम उसके बारे में अवेयर थे, ठीक है, हमें सहानुभूति भी थी। फिर हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी फील होने लगी कि इंडिया में अगर ऐसा हो गया तो हमें लोगों की हेल्प करनी चाहिए, ठीक है। तो आपको क्या है कि ग्लोबल इश्यूज़ के बारे में पता होना चाहिए और उसके खिलाफ, अ, एम्पैथी भी होनी चाहिए उसके लिए, और उसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होनी चाहिए। नेक्स्ट इज कोलैबोरेशन। कोलैबोरेशन का मतलब होता है जुड़ के काम करना, मिल के काम करना। तो अगर किसी कंट्री को सपोज नीड है फाइनेंशियली या फिर हेल्थ सर्विसेज चाहिए या फूड आइटम्स की रिक्वायरमेंट है, तो ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उन्हें ये चीज़ें प्रोवाइड करें, क्योंकि हम ग्लोबल लेवल पर रह रहे हैं। आज हम किसी की मदद करेंगे, कल कोई हमारी मदद करेगा, ठीक है। तो ये कोलैबोरेशन है जब आप एक दूसरे के साथ मिल के काम करते हो। नेक्स्ट इज कॉपरेशन, यानी एक दूसरे की सहायता करना। यही वजह है कि हमारी कंट्री में टेक्नोलॉजीज़ या स्पाइसेस, फूड आइटम्स या बहुत सारी चीज़ें जो एक्सपोर्ट होकर आती हैं वो इसीलिए आती हैं क्योंकि हम कॉपरेट करते हैं, ठीक है, दूसरी कंट्रीज़ के साथ, और हमारा प्रोडक्ट उनके पास जा रहा है बिकने के लिए क्योंकि वो हमारे साथ कॉपरेट कर रहे हैं। अगर हम ग्लोबल लेवल पर रह रहे हैं तो हम अपनी हर नीड अकेले पूरा नहीं कर सकते, मतलब ये इंडिया के लिए पॉसिबल नहीं है कि वो अपनी हर नीड पूरी करे, ठीक है। हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो अच्छा फूड आइटम्स दे सकते हैं, स्पाइसेस दे सकते हैं, रबर, टी, कॉफ़ी, इस तरह की चीज़ें हम प्रोड्यूस कर सकते हैं। बट क्या हम जो ऑयल है, पेट्रोल है, इस तरह की चीज़ें हमारे पास हैं? नहीं है, वो हम सऊदी से मंगवा रहे हैं, ठीक है, या और गल्फ कंट्रीज से मंगवा रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास वो रिसोर्सेज है, तो उनके पास जो रिसोर्सेज हैं वो हमें दे रहे हैं, हमारे पास जो रिसोर्सेज है हम उन्हें दे रहे हैं, हम कोऑपरेशन के साथ काम कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्रॉस कल्चरल अवेयरनेस, यानी जब आपको दूसरों के कल्चर के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। तो आपने देखा होगा कि हम इंडिया में रह रहे हैं बट फिर भी हमें दूसरे कंट्रीज़ के बहुत से कल्चर्स के बारे में पता है। जैसे कि आ, मुझे याद आ रहा है एक वो टमाटो फेंकने वाला फेस्टिवल होता है, मुझे नाम नहीं याद आ रहा, जिसमें टमाटर मारे जाते हैं, ठीक है, एक दूसरे को। हमें ये क्यों पता है? क्योंकि हम इस चीज़ के बारे में या तो ग्लोबली देख रहे हैं, न्यूज़ में देख रहे हैं, इंटरनेट पर पढ़ रहे हैं, ठीक है, या फिर एक और एग्जाम्पल ले सकते हो आप इसमें, कि और भी कल्चर है, जैसे हैलोवीन मनाया जाता है या फिर वैलेंटाइन डे मनाया जाता है, ये चीज़ें हमें कहाँ से पता चली? फॉरेन से, है ना, दूसरी कंट्री से। उनके कल्चर को हमने अपनाया और हमारा कल्चर वो अपना रहे हैं। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आई थिंक सभी को। अब बात कर लेते हैं benefits की, मतलब क्या फ़ायदा है global Citizenship का। तो फर्स्ट बेनिफिट है इंक्रीजेस कल्चरल अंडरस्टैंडिंग, यानी आप दूसरे के कल्चर को समझ सकते हो, ठीक है, अपने साथ साथ दूसरों के बारे में भी जानकारी हासिल कर सकते हो। Next, enhance problem solving skills. अगर कंट्री में कोई प्रॉब्लम आ रही है या दूसरी कंट्री में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो हम इंटरनेट के ज़रिए, न्यूज़ के ज़रिए या फिर वेबसाइट, सोशल मीडियाज़ के ज़रिए उन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट, एक्सपैंड्स नेटवर्क, हमारा नेटवर्क बढ़ता है। मतलब जैसे सोशल साइट्स पे आपने देखा होगा कि सिर्फ इंडिया के ही नहीं बल्कि दूसरी कंट्रीज़ के लोग भी आपके फ्रेंड्स हैं। कभी आप उनसे मिले नहीं, कभी आप उनके घर नहीं गए, इवन आपका फेस टू फेस भी कांटेक्ट नहीं है, बट फिर भी आप उनके बारे में बहुत कुछ जानते हैं, उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में, उनकी वर्क प्लेसेस के बारे में। कैसे? थ्रू इंटरनेट। यानी कि इंटरनेट जो है, नेटवर्क जो है वो हमारा बढ़ता जाता है, एक्सपैंड होता है, हम बहुत से लोगों को जानते हैं। नेक्स्ट, पर्सनल ग्रोथ। एक इंसान की पर्सनल ग्रोथ होती है जब वो फॉरेन यानी दूसरी कंट्रीज़ के बारे में अवेयर होता है, उनके साथ कोलैबोरेशन करता है, तो उसकी जो नॉलेज है वो बढ़ती है। Next, possess cross cultural things, यानी हम दूसरों के कल्चर की चीज़ों को अपना सकते हैं। जैसे मैंने अभी बोला वैलेंटाइन डे, हैलोवीन, इस तरह की चीज़ें हम अपना रहे हैं, दूसरों का कल्चर, तो दूसरों के कल्चर को हम अपना सकते हैं और दूसरे कंट्रीज़ वाले हमारा कल्चर अपनाते हैं। ठीक है, जैसे भगवत गीता को वो फॉलो करने लग गए हैं, या हम कह सकते हैं योगा को वो बहुत अच्छे से फॉलो करते हैं, साइंस डे उनका भी होता है, तो यानी कि हमारे कल्चर को वो लोग अपना रहे हैं। ठीक है, साड़ी पहनना उनको पसंद है, ज्वेलरीज वो पहनना लेडीज़ पसंद करती हैं, क्यों? क्योंकि वो हमारे कल्चर देखते हैं, उनको वो पसंद आ रहा है, वो अपना रहे हैं। हमें उनका जो कल्चर पसंद आता है वो हम अपना लेते हैं। नेक्स्ट आता है अडॉप्टेबिलिटी, यानी कि आप दूसरे की चीज़ को समझ सकते हो, उसे अडॉप्ट कर सकते हो, यानी ग्रहण कर सकते हो। ठीक है, जब आप बाहर देखेंगे कि अच्छा ऐसा भी होता है, तो आप अगर वही चीज़ <coughs> अपनी कंट्री में देखेंगे तो आप उसको इजीली अडॉप्ट कर पाएंगे, बर्दाश्त कर पाएंगे, उसे अपना सकेंगे। नेक्स्ट इज टेक्नोलॉजी स्किल्स, <coughs> यानी कि हमें अच्छी टेक्नोलॉजी की नॉलेज मिलती है अगर हम ग्लोबल लेवल पे काम करते हैं। हम एक दूसरे की कंट्रीज से टेक्नोलॉजी और <clears throat> जो हमारी हाई मशीन्स हैं वो उस तरह की चीज़ों को इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं।
नेक्स्ट, इंस्पायरिंग पीपल, यानी हम लोगों को इंस्पायर कर सकते हैं। सपोज मैं इंडिया में रह रही हूँ, मैंने कुछ ऐसा काम कर दिया जो बहुत अच्छा है, तो मैं अपने साथ साथ और लोगों को इंस्पायर कर रही हूँ, और वो लोग सिर्फ इंडिया के ही नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड में किसी भी कंट्री के हो सकते हैं और वो इंस्पायर होंगे। जैसे बात करते हैं अगर हम मोदी जी की, तो मोदी जी से इंस्पायर हैं लोग, है ना। ओम नमो मोदी नमस्ते, इस तरह की चीज़ें लोग बोलने लगे हैं। क्यों? क्योंकि हम वर्ल्ड लेवल पर मोदी जी ने एक अलग पहचान बना ली और मोदी जी की पहचान होने की वजह से लोग भी उनसे इंस्पायर हो रहे हैं, उनकी चीज़ों को अपना रहे हैं। क्लियर हो गई बात? चलिए अब हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब बात करते हैं कि क्या तरीके हैं जिनसे हम global Citizenship बना सकते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है एजुकेशन, यानी हम एजुकेशन के ज़रिए लोगों को इन्फॉर्म कर सकते हैं कि वर्ल्ड में क्या-क्या कल्चर चल रहा है, क्या रिलीजन्स हैं, क्या दूसरे कंट्रीज़ में इश्यूज हो रहे हैं। सेकंड, वॉलंटियरिंग, यानी अपनी मर्जी से हम इंटरनेट पर या सोशल वेबसाइट्स पर जाकर चेकिंग कर सकते हैं कि वर्ल्ड वाइड क्या चल रहा है। नेक्स्ट, न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ बहुत ईजी पॉइंट भी है। न्यूज़ एक ऐसा ज़रिया है जिससे हम देश विदेश की सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं। घर बैठे आप वर्ल्ड में जो कुछ भी हो रहा है उसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। फिर चाहे वो स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, कोई अर्थक्वेक आ गया, कोई नया प्रेसिडेंट बना है, या कोई भी चीज़ हो रही है, या जैसे वॉर चल रही है, सबके बारे में आपको घर बैठे इन्फॉर्मेशन मिलती है। नेक्स्ट है टूर एंड ट्रैवल्स, यानी आप टूर्स कर सकते हो, ट्रैवलिंग कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में, ताकि आप उनके कल्चर सीख सको। And last is <clears throat> attend international festivals, यानी आप इंटरनेशनल लेवल पर होने वाले फेस्टिवल्स अटेंड कर सकते हो। अगर आप खुद नहीं जा सकते तो नो इश्यूज, आप इंटरनेट पर या यूट्यूब पर उनके वीडियोस देख सकते हैं, या अगर उन्होंने लाइव डाला हुआ तो आप उसे भी अटेंड कर सकते हो। जैसे हमारे ओलंपिक्स होते हैं या हमारा, अम, वर्ल्ड कप होता है क्रिकेट में, या और भी जितने भी गेम्स हैं, आप घर बैठे उनका मज़ा लेते हो ना, वो सारे फेस्टिवल्स ही तो हैं। और दू-, दूसरे फेस्टिवल्स भी होते हैं जैसे त्यौहार वगैरह, तो वो भी आप घर बैठे देख सकते हो। अब हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक आता है कि बच्चों को ग्लोबल सिटीज़न कैसे बनाएँ। हमने अभी तक ये जितना भी पढ़ा, इसका मेन मोटिव क्या है कि इस चीज़ को स्टूडेंट्स के साथ कैसे लिंक किया जाए, ठीक है। तो वैल्यू एजुकेशन में हम यही तो पढ़ रहे हैं ना कि बच्चों को चीज़ें कैसे सिखाई जाए। तो global Citizenship कैसे सिखाओगे आप? First point, use assembly time to reflect on world around, यानी संसार में, वर्ल्ड में जो कुछ भी आसपास चल रहा है उसके बारे में उन्हें जानकारी दीजिए। कैसे? असेंबली में, प्रेयर के समय कोई भी एक बच्चा या टीचर या खुद प्रिंसिपल भी जाकर मैसेज दे सकते हैं कि वर्ल्ड में फ़लानी फ़लानी कंट्री में ऐसा हो रहा है, ऐसे ऐसे इश्यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। कोई नया रॉकेट लॉन्च हुआ है उसके बारे में इन्फॉर्म करना, या कोई नया अर्थक्वेक, सुनामी ऐसी चीज़ आई है उसके बारे में बताना, कोई नई ट्रेन लॉन्च हुई है, कोई भी, कोई भी अच्छा इशू हुआ है तो उसके बारे में हम बच्चों को असेंबली में बता सकते हैं। Second, use news as platform to discuss key issues, यानी जो बहुत ज़रूरी मुद्दे हैं, मैटर है, उनको आप न्यूज़ के ज़रिए बच्चों के साथ इन, इंफॉर्मेशन उन्हें दे सकते हो। जैसे कि सपोज़ कहीं बहुत बड़ी सुनामी आ जाती है, या कहीं इलेक्शंस होने वाले हैं, या कहीं पर कोई बड़ा फेस्टिवल होने वाला है, तो ये सारी चीज़ें आप बच्चों को न्यूज़ के ज़रिए बता सकते हो, ठीक है। Next, give assignments on international issues. Internationally जो इश्यूज चल रहे हैं उनके ऊपर उन्हें असाइनमेंट बनाने के लिए दे सकते हैं। Then start culture awareness club at school. Culture awareness से रिलेटेड एक क्लब बना दीजिए और उसमें बच्चों को सिखाइए कि डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के कल्चर कैसे है, ठीक है। एंड नेक्स्ट आता है ट्रैवल अब्रॉड, यानी बच्चों को आप ट्रैवल करवा सकते हो, फॉरेन ले जा सकते हो। जैसे कि बहुत, अ, ज़्यादा बड़े और अच्छे स्कूल्स जो होते हैं वो नासा में लेकर जाते हैं अपने इंटेलिजेंट बच्चों को, ठीक है। उनका सिलेक्शन होता है कि वो नासा में जाकर देख कर आते हैं साइंटिस्ट कैसे काम करते हैं, नासा की, अ, में क्या-क्या चीज़ें हैं, वो सारी आप उन्हें सिखा सकते हैं, दिखा सकते हैं। नेक्स्ट, प्रमोट डिफरेंट लैंग्वेजेस, यानी अपने ही स्कूल में आप अलग-अलग लैंग्वेजेस को प्रमोट कर सकते हो ताकि बच्चे दूसरे कल्चर को सीखें। आजकल ब-, बड़े-बड़े शहरों में बहुत अच्छी-अच्छी लैंग्वेज सिखाने लगे हैं, जैसे फ्रेंच को प्रमोट किया जाने लगा है, फ्रेंच सिखाते हैं, ठीक है, या जर्मनी लैंग्वेज सिखा देते हैं, या इंग्लिश को भी बहुत प्रमोट किया जा रहा है। किस लिए? ताकि हम कनेक्ट हो सके बाहरी दुनिया से, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक ख़त्म होता है। मुझे पूरी उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अच्छे से पढ़िए। Have a good day.